नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है।
आज हम गेहूं के आटे से बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी नाश्ता बनाने वाले हैं। तो यदि आप सैंडविच खाने के शौकीन हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगी।
इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है। इसी के साथ एक चौथाई कप हमने ये सूजी ली है। सूजी आप बारीक वाली ही लीजिए और नमक डाल देंगे हम इसमें स्वाद अनुसार। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा डाल रहे हैं और दो छोटी चम्मच के लगभग हम इसमें थोड़ा सा खट्टा दही डाल रहे हैं। यदि आपके पास ताज़ा दही है तो आप यहाँ पर तीन से चार छोटी चम्मच दही ले लीजिए। अब सभी को अच्छे से मिला करके इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो लगा लेंगे। तो डो हमें चपाती की तरह ही रखना है, बहुत ज़्यादा टाइट डो हम इसका नहीं रखेंगे। तो ये देखिए डो भी लग चुका है। तो अब हम इसे करीब पंद्रह मिनट के लिए इसी तरीके से ढक करके रख देंगे। और अब आप गैस पर कोई भी पैन या कढ़ाई चढ़ा दीजिए और इसमें थोड़ा सा बटर डाल दीजिए, लगभग एक छोटी चम्मच। बटर की बजाय आप यहाँ पर घी या ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, लगभग आधी छोटी चम्मच। जीरा हल्का सा तड़कने लगा है तो अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं। एक बार प्याज को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर दो हरी मिर्ची डाल देंगे बारीक कटी हुई। इसी के साथ हमने एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को भी बारीक कट कर लिया था, ये भी इसमें डाल देंगे और इन्हें मिला करके ढक देंगे। गैस की आंच हम बिल्कुल धीमी ही रखेंगे। लगभग दो मिनट बाद आप देखिए प्याज और शिमला मिर्च हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। इन्हें हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का सा क्रंची ही रखेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ डाल देंगे और एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे। तो लगभग एक मिनट के लिए फिर से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसी के साथ हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और थोड़ी सी यानी कि एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर ये चाट मसाला लिया है, तो आधी छोटी चम्मच हम इसमें चाट मसाला डाल रहे हैं। इसकी बजाय आप यहाँ पर नींबू का रस भी ले सकते हैं। तो सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, गैस बंद कर देंगे। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं और अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल लेंगे। स्टफिंग हल्की सी ठंडी होने के बाद हम इसमें तीन चम्मच मलाई डाल रहे हैं। तो दूध के ऊपर की जो मलाई निकलती है वही ताज़ा मलाई हमने इसमें ली है। मलाई के बजाय आप यहाँ पर हंग कर्ड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो अच्छे से मिला लेते हैं इसे। अब हम क्या करेंगे, बच्चों को चीज़ ज़्यादा पसंद होती है तो हम इसमें थोड़ी सी चीज़ डाल रहे हैं। तो यहाँ पर हमने दो क्यूब चीज़ के लिए है, चीज़ को भी ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो चीज़ को स्किप कर सकते हैं।
तो ये लीजिए, हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। चीज़ को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीज़ के बजाय आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं। बच्चों को पनीर भी काफ़ी पसंद होता है। इधर लगभग पंद्रह मिनट में आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। एक बार इसे हाथ से थोड़ा चिकना कर लेंगे और इसमें से एक छोटा सा हिस्सा लेकर के इसकी लोई बना लेंगे और सूखे आटे से लपेट करके इसे हम बेल लेते हैं। तो हमें बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा हम इसे मोटा ही रखेंगे। तो ये देखिए हमने इसे बेल लिया है और आप देख सकते हैं कि हमने इसे हल्का सा मोटा रखा है। इधर हमने गैस पर तवा गर्म होने के लिए रख दिया था, तवा भी हल्का सा गर्म हो चुका है। तो इसे तवे पर डाल करके सेक लेंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से इसकी छोटी या बड़ी कर सकते हैं। आप चाहे तो छोटी छोटी पूड़ियों की तरह भी इन्हें बेल सकते हैं। तो एक तरफ से ये सीख चुकी है और दूसरी तरफ से भी आप देखिए सीखने लग गई है। तो अब हम इसे तवे पर से उतार करके गैस पर सेक लेंगे। आप चाहे तो इसे तवे पर भी सेक सकते हैं। आप देखिए रोटी हमारी अच्छे से फूल गई है, तो इसे हम उतार लेते हैं और इसी तरीके से दूसरी रोटी को भी सेक लेंगे। तो रोटियां हमारी सारी बनकर तैयार हो गई है और हल्की सी ये ठंडी भी हो गई है। तो अब हम इसे बीच में से कट कर लेंगे क्योंकि हम इसका सैंडविच बनाने वाले हैं। तो जो स्टफिंग हमने बना करके तैयार कर रखी थी वो दो चम्मच के लगभग लेकर के इसमें डाल देंगे और इसे एक जैसा फैला लेंगे। और ये देखिए हमारा सैंडविच बनकर तैयार हो गया है। आप देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। इसी तरीके से हम दूसरी रोटी में भी स्टफिंग लगा लेंगे। तो ये लीजिए दोनों ही सैंडविच बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन हम इन्हें थोड़ा सा क्रिस्पी बनाएंगे क्योंकि हमने इसमें चीज़ भी डाली है। पैन में फिर से हम थोड़ा सा बटर या ऑयल लगा लेंगे और जो सैंडविच हमने बनाकर तैयार कर रखे हैं वो इस पैन में रख करके इन्हें ढक देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। कुछ देर बाद आप देखिए इनका कलर हल्का सा चेंज होने लगा है, यानी कि ये क्रिस्पी होने लग गए हैं। तो हम इन्हें पलट लेते हैं। बहुत ज़्यादा देर तक इन्हें सेकने की ज़रूरत नहीं है, वरना इनका कलर डार्क हो जाएगा, यानी कि ये जल भी सकते हैं। जब तक ये सैंडविच सीख कर तैयार होते हैं तब तक हम दूसरी रोटी में स्टफिंग डाल करके इन्हें तैयार कर लेते हैं। तो देखिए दूसरी तरफ से भी ये अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। इन्हें पलट लेते हैं। बहुत ही ध्यान से, यानी कि धीरे से आप इन्हें पलटिए, वरना इसकी स्टफिंग बाहर निकल सकती है। आप देख सकते हैं कि स्टफिंग इसकी निकलने लग गई है। सैंडविच हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। तो इसी तरीके से दूसरे सैंडविच को भी हम सेक लेंगे। यदि आप ब्रेड खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस तरीके से चपाती बना करके सैंडविच बना सकते हैं। इसका टेस्ट आपको थोड़ा-थोड़ा ब्रेड की तरह ही लगेगा क्योंकि हमने इसमें दही और बेकिंग सोडा डाला है। तो ये देखिए ये भी अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर। तो लीजिए गर्मा-गर्म हमारा ये सैंडविच बन करके तैयार हो चुका है। तो गर्मा-गर्म इस chapati sandwich को आप किसी भी चटनी के साथ खाइए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप देख सकते हैं कि कितना क्रिस्पी बना है, इसकी आवाज़ से ही लग रहा होगा।
तो जल्दी से आप भी ये सैंडविच बनाइए और सभी को खिलाइए, सभी को पसंद आएगा। आशा करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। यदि रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank.